Construction of identification keys. What is a key? Key is basically a taxonomic aid. It is helpful in the identification of organisms based on the similarities and differences. की के ज़रिए हम मुख्तलिफ ऑर्गेनिजम्स को आइडेंटिफाई करते हैं और ऑर्गेनिजम्स की आइडेंटिफिकेशन के लिए हम डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स के अंदर जो सिमिलैरिटीज़ होती हैं या फिर उनमें जो डिफरेंसेस होते हैं उनका इस्तेमाल करते हैं। अब एक की के अंदर हम पेयर ऑफ कंट्रास्टिंग करैक्टर्स का इस्तेमाल करते हैं। ये जो पेयर है एक कंट्रास्टिंग करैक्टर का, इसको हम कॉपलेट कहते हैं। अब एक जो कॉपलेट है इसके अंदर जो स्टेटमेंट्स होती हैं, जो इंडिविजुअल स्टेटमेंट्स हैं, इनको हम लीड कहते हैं। अब जब हम एक कॉपलेट में से एक लीड को सिलेक्ट करते हैं, यानी किसी एक स्टेटमेंट को सिलेक्ट करते हैं, तो एक्चुअली कॉपलेट के अंदर क्योंकि दो स्टेटमेंट है तो एक वक्त में हमने किसी एक स्टेटमेंट को एक्सेप्ट करना होता है और दूसरी स्टेटमेंट को हम रिजेक्ट कर रहे होते हैं। फॉर एग्जांपल, हमारे पास एक कॉपलेट है जिसके अंदर दो स्टेटमेंट है। एक स्टेटमेंट ये है कि विंग्स आर प्रेजेंट और दूसरी स्टेटमेंट है विंग्स आर एब्सेंट। तो इस कॉपलेट के अंदर ये दो लीड्स हैं। अब अगर हम एक स्टेटमेंट को सिलेक्ट करते हैं, यानी एक लीड को सिलेक्ट करते हैं कि विंग्स आर प्रेजेंट, तो ऐसे ऑर्गेनिज्म जिसके अंदर विंग्स मौजूद हैं, बेसिकली हम उस एनिमल को आइडेंटिफाई कर रहे होते हैं। तो इसका मतलब ये है इसके अंदर विंग्स मौजूद हैं, तो अगर विंग्स एब्सेंट हैं तो फिर इस करैक्टर को हम रिजेक्ट कर रहे होते हैं। तो एक वक्त में एक जो कॉपलेट होता है उसके अंदर जो दो स्टेटमेंट्स जिनको हम लीड्स कहते हैं, इनमें से किसी एक को हमने एक्सेप्ट करना होता है और दूसरी लीड को रिजेक्ट करना होता है। अब मुख्तलिफ जो जेनरा, मुख्तलिफ फैमिलीज के लिए डिफरेंट कीज़ अवेलेबल हैं। कुछ कीज़ ऐसी होती हैं जो सिर्फ फैमिली लेवल तक हैं, कुछ कीज़ जेनरा लेवल तक हैं। इसी तरीके से जो की है इसकी अगर हम नेचर की बात करें तो ये एनालिटिकल नेचर की होती है। अब कीज़ के मुतालिक मुख्तलिफ जो टैक्सोनॉमिस्ट हैं उनके मुख्तलिफ व्यूज़ हैं। फॉर एग्जांपल, कुछ टैक्सोनॉमिस्ट एक कॉपलेट के अंदर जो लीड्स होती हैं उनको सेपरेट करने के लिए नंबर्स यूज़ करते हैं। कुछ टैक्सोनॉमिस्ट ऐसे होते हैं जो लीड्स को सेपरेट करने के लिए लेटर्स का इस्तेमाल करते हैं। कुछ टैक्सोनॉमिस्ट मुख्तलिफ जो स्टेटमेंट्स हैं यानी लीड्स जो हैं उनको इकट्ठा रखते हैं, कुछ उनको सेपरेट रखते हैं। अब अगर हम मुख्तलिफ टैक्सोनॉमिक कीज़ की बात करें तो इंडेंटेड की, ब्रैकेट की, पिक्टोरियल की या पॉलीक्लेव की, these are different types of keys which are used by the researchers. सबसे पहले हम इंडेंटेड की की बात करते हैं कि इंडेंटेड की के अंदर हम क्या करते हैं। In indented key we have sequences of choices between two or more statements, यानी यहाँ पे हमारे पास स्टेटमेंट्स में चॉइसेस होती हैं। फॉर एग्जांपल अगर हम स्लाइड के अंदर देखें तो हमारे पास छः वर्टिब्रेट का एक ग्रुप है जिसके अंदर bat, cat, fish, frog, snake और बर्ड शामिल है। अब सबसे पहले हम जो करैक्टर लेते हैं, जो कॉपलेट है हमारा, हम कहते हैं कि एक्सटर्नल एयर प्रेजेंट या फिर एक्सटर्नल एयर एब्सेंट, यानी ऐसे एनिमल जिसके अंदर एक्सटर्नल पिन्ना मौजूद है, एक्सटर्नल एयर मौजूद है, उनको हम अलहदा कर लेते हैं और जिनके अंदर ये एब्सेंट है उनको हम कह देते हैं कि external ear absent. For example अगर हम पहला करेक्टर सेलेक्ट करते हैं एक्सटर्नल एयर प्रेजेंट, तो इसके अंदर फर्दर हमारे पास दो एनिमल्स आए, एक बैट और कैट। ये ऐसे एनिमल्स हैं जिसके अंदर एक्सटर्नल एयर मौजूद है। अब हम इन दोनों एनिमल को मज़ीद सेपरेट करना चाहते हैं, तो उसके लिए हम नेक्स्ट जो करेक्टर है, नेक्स्ट कॉपलेट का इस्तेमाल करते हैं जिसके अंदर अगेन दो स्टेटमेंट होंगी। पहली स्टेटमेंट क्या है कि विंग प्रेजेंट, अगर विंग प्रेजेंट है तो वो बैट है और अगर विंग एब्सेंट है तो वो कैट है। इसका मतलब है कि जो कैट है इसके अंदर विंग तो एब्सेंट है लेकिन इसके अंदर एक्सटर्नल जो एयर है वो मौजूद है। जबकि बैट की अगर हम बात करें तो बैट के अंदर विंग भी मौजूद है और उसके अंदर एक्सटर्नल एयर भी मौजूद है। इसी तरीके से अगर हम रिमेनिंग जो ऑर्गेनिज्म है इस ग्रुप के अंदर उनकी बात करें तो उसके अंदर हम ने कहा कि एक्सटर्नल एयर एब्सेंट। अगर एक्सटर्नल एयर एब्सेंट है तो इसके अंदर कौन कौन से एनिमल्स बच गए? इसके अंदर बर्ड्स बच गए, इसके अंदर फ्रॉग बच गया, इसके अंदर स्नेक्स बच गए और इसके अंदर फिश बच गई। अब इनको हमने सेपरेट करना है। इनको सेपरेट करने के लिए हम अगेन जो है करेक्टर यूज कर रहे हैं कि ऐसे एनिमल जिनके अंदर एक्सटर्नल एयर तो नहीं है, अब उनके अंदर विंग प्रेजेंट है या विंग एब्सेंट है। तो विंग प्रेजेंट उसके अंदर सिर्फ बर्ड्स आते हैं, बाकी हमारे पास तीन बच गए, फ्रॉग बच गया, स्नेक बच गया और फिश बच गई। अब इनको सेपरेट करने के लिए हम नेक्स्ट कॉपलेट का इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट कैरेक्टर हमने लिया गिल्स प्रेजेंट, गिल्स एब्सेंट। तो इसके अंदर जो है जो फिश है उसके अंदर गिल प्रेजेंट है, बाकी के अंदर गिल्स जो है वो एब्सेंट है। अब नेक्स्ट जो है हम बात करते हैं लिम्स की। लिम्स के अंदर जो फ्रॉग है उसके अंदर लिम्स मौजूद हैं और जो स्नेक है उसके अंदर लिम्स मौजूद नहीं है। तो इस तरीके से हमने ऑर्गेनिजम्स को आइडेंटिफाई कर लिया on the basis of different statements, on the basis of different characters. तो इस किस्म की जो की होती है उसको इंडेंटेड की कहते हैं।